थे, आप सरवाइव नहीं कर सकते थे और आपको कांग्रेस के साथ समझौता करना पड़ गया।
कर ही रहे हैं, कर ही रहे हैं, हम तो बढ़ गए।
पर आपने कांग्रेस के साथ समझौता कर लिया, आपने लालू यादव के साथ समझौता कर लिया।
देखिए समझो, मैं आपको बताती हूँ, मैं उसका जवाब देती हूँ, पहले पहले इनको जवाब देती हूँ।
जवाब दीजिए। शरद पवार के साथ समझौता करा,
इन्होंने गुरु की बात की तो इन्होंने आडवाणी जी के साथ क्या किया वो सबके समक्ष है।
भारत रत्न दिया,
भारत रत्न दिया, भारत रत्न दिया
दूसरी चीज, मार्गदर्शक मंडल में भी भेज दिया, मार्गदर्शक मंडल में भी भेज दिया।
पर नब्बे साल के हो गए आडवाणी जी। कितने लोग एग्री करते हैं कि 90 इयर्स के politician को करंट पॉलिटिक्स 88 इयर्स के politician को क्या करंट पॉलिटिक्स में रहना चाहिए?
नब्बे साल के बाद।
बताइए वो क्या कर पाएगा देश के लिए?
प्रधानमंत्री तो प्रधान
88 इयर्स के पॉलिटिक्स politician को क्या क्या राजनीति, रेगुलर राजनीति करनी चाहिए या प्रियंका कक्कड़ को करनी चाहिए, सुधांशु त्रिवेदी को करनी चाहिए, रोहित अग्रवाल को करनी चाहिए और राजकुमार भाटी को करनी चाहिए?
क्या ये क्वेश्चन आप कैसे भी पूछ सकते हैं?
इनको करनी
क्या आपको लगता है कि एट ईयर वाले, एट ईयर वाले politician के पास ज्यादा एक्सपीरियंस होगा, उस एक्सपीरियंस को यूज करना चाहिए? तो वो छोड़ देते हैं।
करे एक्सपीरियंस को यूज।
सुनिए, आप सुनिए, मुझे बात करने दीजिए।
जी
इनकी राजनीति क्या है? चंडीगढ़ मेयर इलेक्शन किसने नहीं देखा कि कैसे इन्होंने वोटों की चोरी की? वोट चोर है भाजपा, ये वोट जीतने के लिए किसी भी हद तक जाते हैं, ये सारी अनैतिक हरकतें करते हैं। इन्होंने वोट चोरी चंडीगढ़ में की, ऑपरेशन लोटस करते हैं। अभी जो हेलीकॉप्टर चॉपर यूज हो रहे हैं वो कौन खर्चा उठा रहा है पूछ ले, वो जनता का पैसा है, वो जनता का पैसा है।
ये बता दीजिए सुधांशु जी, ये जो चौपर शर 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 करके Shimla to Panchkula, Panchkula to Shimla घूम रहे हैं, इसकी सबको बहुत चिंता है। उस हेलीकॉप्टर में ईंधन किसका डल रहा है? ये सवाल मैं नहीं पूछ रहा, विपक्ष पूछ रहा है।
देखिए, हमारे हेलीकॉप्टर तो पार्टी लेती है और पार्टी चलाती है, मगर जो कहते थे वैगन are में चलते हैं, उनका सुनिए, उनके मुख्यमंत्री जो पंजाब के हैं, उनका काफिला कैप्टन अमरिंदर सिंह से भी बड़ा है, बादल जी से भी बड़ा है। तीन दर्जन से गाड़ियों का लश्कर जर्रार चलता है और वो तो पेट्रोल जनता का फूकता है मेरे भाई, जो कहते थे कभी।
कल देख लिया सबने किसका चल रहा है सर।
अब सुनिए, अब मैं बताता हूं, प्रियंका जी ने बोला, करेक्टर जानते क्या होता, मुझे चाहिए जन लोकपाल टोपी, सत्ता में आए टोपी पहना दी इधर, अब नहीं चाहिए मुझे चाहिए।
जनलोकपाल बिल पास कर दिया सर हमने, पूरा सच बताइए,
सुनिए, सबसे शपथ भरवाया, मैं बंगला नहीं लूंगा, बंगला ले लिया, मैं गाड़ी नहीं लूंगा, ले लिया, मैं सिक्योरिटी नहीं ले लूंगा।
ए, ए, एक एक करके
इस समय भाई देखिए, मैं इसमें इनका मजाक नहीं, या तो ये बचकानी हरकत कर रहे थे या शातिराना हरकत कर रहे थे। पंजाब के मुख्यमंत्री को जरूरत है, जो भी मुख्यमंत्री होता उसको सिक्योरिटी की जरूरत है। फिर उसके बाद बच्चों की कसम खाता हूं कि वो नहीं करूंगा, क्या कहते हैं वो, वो बदल दिया।
रिटॉर्ट करने दीजिएगा रिप्लाई।
सुनिए, और मैं कहता हूं जाके चेक करिए, 27 अक्टूबर 2013 इनका ट्वीट है अरविंद kejriwal जी का कि मैंने सुना है कि शीला दीक्षित जी के घर में 12 एसी लगे हैं, 15 एसी लगे हैं।
समझौता नहीं करूंगा विपक्ष के, कांग्रेस के साथ।
मैंने सुना है कि बाथरूम में भी एसी लगा है। मेरा कलेजा कांप उठता है कि कौन भरता है इसका बिल, जब दिल्ली की 40% जनता झुग्गी झोपड़ी में रहती है और उसके बाद अपने घर में एक-एक करोड़ के पर्दे लगे हैं। सबसे लंबे समय विपक्ष में कौन रहा? भारतीय जनता पार्टी। कौन तोड़ पाया हमें? कोई नहीं तोड़ पाया। और आपने कहा ये साहब एक ऐसा भी कानून था इस देश में, अगर इनका प्रियंका जी कहना है तो कोर्ट को उस कानून को रद्द कर देना चाहिए। कोर्ट ने कई कानूनों में किया, rahul gandhi की सजा बहाल कर दी, हमारे इलेक्टोरल बॉन्ड वाले विषय के ऊपर भी दिया।
जी
ऐसा कैसे आप कह रहे हैं? मगर इस देश में एक कानून था, भाटी जी को निश्चित पता होगा, डीआईआर और मीसा, आपको पुलिस बंद कर ले, आपको कारण नहीं बताएगी।
आप जमानत की अर्जी नहीं दे सकते और आप आप कोर्ट में नहीं जा सकते, ना वकील ना अपील ना दलील, जब तक सरकार चाहेगी आप जेल में रहेंगे।
हाँ, लालू यादव ने अपनी बेटी का नाम मीसा के नाम से रखा हुआ है। जी जी जी, ठीक है, जवाब
अरे हम तब भी नहीं टूटे थे, टूटते वो हैं जिनके हौसले और इरादे दमदार नहीं होते।
आपके। देखिए देखिए आपके तो पार्षद भी चंडीगढ़ में टूट गए, लेकिन अब क्योंकि बार बार विपक्ष कहता है कि बीजेपी तोड़ रही है, बीजेपी तोड़ रही है, हाल ही में हिमाचल में हमने देखा वहां कांग्रेस ने खुद कांग्रेस की सरकार को कठिनाई में डाल दिया। मेरा सवाल, कांग्रेस के साथ, लालू यादव के साथ, शरद राव पवार के साथ जाने की मजबूरी एक लाइन में आप बता पाए हमारे व्यूअर्स के लिए और इन दर्शकों के लिए।
अब मैं जवाब दे दूं
आज अगर कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं बचाया आपने, आज अगर लोकतंत्र को नहीं बचाया आपने, तो ये पार्टी इलेक्शन खत्म कर देगी।
ये लोकतंत्र बचाने के लिए है सब कुछ, ठीक है, ठीक।
बिल्कुल, ये ये पार्टी इलेक्शंस खत्म कर देगी। ये पार्टी आपके हर हर रोज पेट्रोल का पैसा सौ रुपया, दो सौ रुपया, तीन सौ रुपया होगा, कोई विपक्ष नहीं होगा।
ये तो ये तो उन्नीस में भी बोला जा रहा था, ठीक। ये क्या मतलब, अगर एनडीए चुनाव जीत जाएगा तो चुनाव नहीं होगा रोहित भाई, अगर एनडीए चुनाव जीत जाएगा तो विपक्ष नहीं होगा, अगर एनडीए चुनाव जीत जाएगा मोदी जी के नेतृत्व में तो महंगाई बहुत बढ़ जाएगी, ये सब बातें बोली जा रही है।
ये और जोड़ दो इसमें, ये बात है एक महीने पहले जयंत चौधरी नहीं कही थी,
जी जी जी
हाँ ठीक बात है, ठीक बात है।
ये और जोड़ दो इसमें।
ये प्रियंका कक्कड़ जी आम आदमी पार्टी की नेता है ना, इनके नेता अरविंद kejriwal.
जी नहीं, आपको शक है? मतलब है उन्हीं की नेता है।
नहीं नहीं, मैं मैं पूछ रहा हूँ, मैं मैं क्लेरिफाई कर रहा हूँ भाई, क्लेरिफाई करना पड़ता है आम आदमी पार्टी केस में। इनके नेता अरविंद kejriwal हैं, वो जी जी जी
हम सर जहां थे वहीं है, आपके केस में वेरीफाई होता है। एक महीना पहले आप कहीं थे, अब कहीं हैं।
ये तो बात सही बोली प्रियंका जी ने, वेरीफाई तो आपके केस में करना पड़ेगा।
जी, अरे मैडम बोलने दो दो मैडम, बोलो तो, हाँ बोलने दो दो मैडम। इनके नेता
आज पता नहीं आप किसानों के साथ है
देखो
इनके
कि नहीं।
पब्लिक की ताली भी बजा रही
नेता अरविंद
आप
है, पब्लिक की ताली भी बजा, बता रही है।
kejriwal, हाँ हाँ,
क्यों ये चौधरी चरण सिंह जी के साथ थे, उन्हीं के साथ हैं, उनको भारत रत्न देने
नहीं नहीं, एक मिनट सुधांशु भाई,
बताइए, किसानों
वालों के साथ हैं।
एक मिनट एक मिनट, इनको
के ऊपर पहले
नहीं नहीं, ये
जवाब देता हूं।
गन चलाना ठीक है कि
इन्होंने इन्होंने
प्रियंका
नहीं?
गठबंधन,
प्रियंका समझ गई,
amish जी पहले इनसे पूछिए।
देखिए सुधांशु जी ये बात तो सही है कि
स्मार्ट प्रवक्ता है,
किसानों
इन्होंने गठबंधन की अल्टा पटली करी है, मतलब वेरीफाई तो इनके आ, इनके केस में तो ये आम आदमी पार्टी तो कांग्रेस के साथ ही दिख रही है, ऐसा तो नहीं है कि कोई बीजेपी के साथ कभी दिखी, लेकिन इनके केस में वेरीफाई तो करना पड़ेगा ना।
हाँ करेक्ट, नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल, नहीं नहीं, हाँ प्रियंका स्मार्ट प्रवक्ता है, प्रियंका समझ गई आगे क्या होने वाला है इनका।
जी
इनके नेता अरविंद kejriwal हैं, जेल में है कि बाहर हैं? भाई चेक करना पड़ता है आम आदमी पार्टी का नेता कब अंदर चला जाए। इनके नेता अरविंद kejriwal का बयान था, आरोप लगते ही पद से इस्तीफा देना चाहिए। आज ये क्या डिफेंड कर रही हैं कि भाई साहब कानून के अंदर चेंजेस हो गए जी, हम तो कानून की वजह से जेल में जा रहे हैं। मैडम कानून की वजह से नहीं, भ्रष्टाचार की वजह से आप जेल जा रही हैं।
नहीं सर, आपके नेता कहते हैं
आपके नेता थे
अब इनको इनको एक मिनट
कि जब से भाजपा
संजय सिंह,
देंगे, एक मिनट देंगे।
ज्वाइन की है आराम की नींद सोता
संजय सिंह कहते थे
प्रियंका जी, प्रियंका जी,
हूं
लालू प्रसाद यादव परिवारवादी पार्टी से आते हैं, उनके साथ गठबंधन नहीं करूंगा।
प्रियंका जी, इनको
संजय सिंह कहा करते थे मुलायम सिंह यादव के बेटुआ कौन हुए, अखिलेश यादव, उनके साथ गठबंधन नहीं करूंगा। राजीव गांधी के बेटुआ कौन हुए, rahul gandhi, उनके साथ गठबंधन नहीं करूंगा। आज ये सब कहां है? तो स्थिति है, मुझे तो समझ में नहीं आता ये सब किस तरीके के प्राणी हैं कि पंजाब में तो आप गठबंधन नहीं करोगे, कांग्रेस को कोसोगे, और बाकी देश के अंदर आप गठबंधन करके जनता को टोपी पहनाओगे।
आपके साथ।
प्रियंका, प्रियंका ये एक छोटा सा सवाल का जवाब आपको जरूर देना चाहिए जो बात रोहित अग्रवाल ने बोली। क्या आपको लगता नहीं है कि एक एक स्टेट में अलायंस है, दूसरे में नहीं है? एक में लोकतंत्र बचा हुआ है, दूसरे में बचाने की आवश्यकता आ गई है?
नहीं नहीं, देखिए, ये तो हमारे दोनों लोकल यूनिट्स को पंजाब में, लोकल दोनों लोकल यूनिट्स को पंजाब में अलग अलग लड़ना था, हमने उनका सम्मान किया।
बीस सेकेंड।
इनको क्या प्रॉब्लम है, हम अपनी पार्टीज के साथ जो भी करें।
अरे तो आपको क्या प्रॉब्लम है, हम एनडीए के साथ चले गए तो।
इनसे पूछिए, इनसे अभी बता दूं,
जी जी,
इन्होंने कहा पंजाब में, तो इन्होंने कहा कि बिल्कुल उनकी उन, सुनिए तो
भगवंत मान है, हालांकि भगवंत मान ने रिसेंटली एक इंटरव्यू में बोला कि कांग्रेस सबसे भ्रष्टाचारी पार्टी है, अभी दो दिन पहले, ये लेटेस्ट
सारे
देखिए इसी को कहते हैं,
है।
भ्रष्टाचारी भाजपा में चले गए।
सुनिए ये इनके ऊपर वो पंक्ति, अमीश जी इनके ऊपर वो पंक्ति लागू तो पुराना गीत था ना, दिल्ली में मोहब्बत पंजाब में लड़ाई, अरे मार डाला दुहाई दुहाई।
कांग्रेस कांग्रेस सबसे ज्यादा भ्रष्टाचारी पार्टी है, भगवंत मान ने बोला। जी जी जी, बीजेपी जो दलों को तोड़ रही है, जो विपक्ष आरोप लगा रहा है उस पर सपा के साथ विधायक चले गए, अभी हिमाचल में क्या हो गया है?
देखिए ऐसा है, निर्णयहीन निर्णयहीन और रीढ़ विहीन पार्टियां जो होती हैं वो ऐसे ही करती हैं।
जी,
जैसे एक बच्चा होता है ना जो ठोकर खा के गिर जाता है, उसका खिलौना टूट जाता है, कहता है वो अंकल ने तोड़ दिया, अंकल ने तोड़ दिया, तो उसी तरीके से वो देखिए ये खुद ठोकर।
अंकल ने तोड़ दिया, अंकिल आ गए हैं बीच में। भाटी जी, ये जो अंकिल की कहानी है, मतलब मैं इसको थोड़ा दूसरे तरीके से लेता हूं, ये अंकिल के चक्कर में सारा कांड हो रहा है क्या? मतलब आ, हिमाचल में अभिषेक मनु सिंघवी अंकिल के चक्कर में हो गया, यहां पर आ, जया बच्चन जी के चक्कर में पूरा बवाल हो गया। क्या आपको लगता है कि पॉलिटिकली फैसले नहीं कर पा रहे हैं और अब आपके दो दो महासचिव और एक राष्ट्रीय सचिव ने जो बोला है वो सारा सब कुछ पटल पे है, सलीम शेरवानी, स्वामी प्रसाद मौर्य और एक और राष्ट्रीय सचिव, सात विधायक अलग हो गए हैं।
नहीं, जो सुधांशु जी के मुझे तीन बिंदुओं का जवाब देना था गंभीरतापूर्वक।
मेरे सवाल का भी जवाब सर। जी,
आपने कहा कि बीजेपी क्यों नहीं टूटती है कभी? बीजेपी का तो जो स्टार थे नहीं सबसे बड़े, कौन जिनकी वजह से बीजेपी खड़ी हुई है, कल्याण सिंह जी। कल्याण सिंह ने पार्टी तोड़ के अपनी अलग पार्टी बनाई थी और ये कहा था कि इस बीजेपी को खत्म कर दूंगा उत्तर प्रदेश में। दूसरी इनकी बड़ी नेता थी उमा भारती, आडवाणी जी को धमकाते हुए मीडिया के सामने, वाजपेयी जी बैठे थे, आडवाणी जी बैठे थे, धमकाते हुए गुस्से में बाहर निकली थी, फुंकारती हुई उन्होंने भी कहा था खत्म कर दूंगा।
2005 में, 2005 में
साक्षी महाराज ने पार्टी छोड़ दी थी। आपकी विचारधारा तो न तो पूंजीवादी है न समाजवादी है, आपकी विचारधारा अवसरवादी है। आप अवसर के अनुसार हमसे हमेशा रंग बदलते हैं। आपको जब लगता है आप संविधान की शपथ लेके आते हैं, जो भी लोग चुने जाते हैं, और फिर संविधान में जो पंथ निरपेक्ष शब्द है, समाजवाद शब्द है, उन पर आप ऐतराज करते हैं, सामाजिक न्याय के विरोध में रहते हैं, आप सामाजिक न्याय की शपथ लेके आते हैं, आप हमेशा समा, सामाजिक न्याय के विरोध में रहते हैं।
जवाब, जवाब सुधांशु, जवाब, जवाब, जवाब सुधांशु द्विवेदी, जवाब, जवाब, जवाब।
आपकी कौन सी पार्टी आदर्श?